दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे एक और नई वीडियो के अंदर। ढाई लाख रुपए के बजट के अंदर रोडस्टर कैटेगरी में Royal Enfield Guerrilla 450 लॉन्च हो चुकी है। इसका एक कंपैरिजन वीडियो मैंने बनाया था Guerrilla 450 वर्सेस स्पीड 400। काफी बढ़िया रिस्पॉन्स आप सभी का उस पर आ रहा है। उसके अलावा मैंने और वीडियोस भी बनाई है। टाइम स्पीड 400 के बाद अब यहाँ पर एक और बाइक बचती है जिसका गोरिल्ला 450 के साथ कंपेरिजन करना बनता है, क्योंकि इसका प्राइस भी इसी कैटेगरी के अंदर है, इंजन स्पेसिफिकेशन भी इसी कैटेगरी के अंदर आते हैं। तो आज की वीडियो के अंदर कंपेयर करने वाले हैं Royal Enfield Guerrilla 450 versus Harley Davidson 440X या फिर हीरो Harley Davidson 440X। इन दोनों का Detailed Comparison इस वीडियो के अंदर होने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप इस वीडियो का एंड तक देख सकते हो। और हाँ, छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, सपोर्ट करो और ऐसे कंटेंट के लिए। तो अब स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आपने Royal Enfield Guerrilla versus Speed 400 की वीडियो देखी होगी तो आपको स्पेक्स तो ऑलरेडी पता होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला यहां पर वेरिएंट के बारे में बात कर लेते हैं, दोनों के अंदर कौन कौन से वेरिएंट्स आते हैं। गोरिल्ला 450 के अंदर आपको टोटल तीन वेरिएंट मिलते हैं, तीन प्राइस मिलते हैं, analogue, dash और flash. analogue वाला जो वेरिएंट है ये आपको दो लाख उनतालीस हजार रुपए का एक्स शोरूम पड़ता है, और dash वाला जो वेरिएंट है ये आपको दो लाख उनचास हजार रुपए का एक्स शोरूम पड़ता है। flash वाला जो वेरिएंट है ये आपको दो लाख चौवन हजार रुपए का टोटल पड़ता है। उसके अलावा अगर हम Harley Davidson 440X की बात करें तो इसके भी आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है डेनिम, इसका प्राइस आपको दो लाख उनतालीस हजार रुपए देखने को मिलता है। आता है विविड, इसका प्राइस दो लाख उनसठ हजार रुपए, मतलब two point five nine lakh rupees आपको देखने को मिलता है। टॉप वेरिएंट आता है एक्स फोर फोर्टी एस, यहाँ पर इसका प्राइस आपको मिलता है two point seven nine lakhs. Pricing को अगर कंपेयर करें तो H D four forty X आपको गोरिल्ला 450 से ज्यादा महंगी मिल रही है, मतलब ऑलमोस्ट पंद्रह से बीस हजार रुपए का डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। कलर ऑप्शन आपको ऑलरेडी पता ही है, गोरिल्ला 450 के अंदर टोटल पांच कलर आते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मॉडल में डिफरेंट डिफरेंट कलर्स आपको देखने को मिलते हैं। और HD के अंदर भी आपको यहाँ पर टोटल तीन चार कलर देखने को मिल जाते हैं, तो वो भी आप यहाँ पे डिफरेंट मॉडल्स के अंदर चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पर बात करते हैं इनके पावर हाउस, इनका जो दिल है वो है इनका इंजन। इंजन की अगर हम बात करें, गोरिल्ला 450 के अंदर आपको 452 सीसी का DOHC का लिक्विड कूल्ड इंजन आपको मिलता है। 40 PS की पावर जनरेट करता है 8000 आरपीएम पे, 40 एनएम का टॉर्क जनरेट करता था 5000 आरपीएम। जबकि अगर बात करें HD 440X की, तो यहां पर आपको जो इंजन देखने को मिल रहा है ये, ये है 440 सीसी का air and oil cooled engine, और इसकी जो बीएचपी है या फिर पीएस है ये 27 पीएस आपको यहां पर जनरेट करके देता है। लेकिन टॉर्क इसका सरप्राइजिंगली काफी बढ़िया है, 37 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको ये जनरेट कर देता है 6000 आरपीएम पे, जो मेरे को लगता है कि यार टॉर्क के मामले में तो ये गोरिल्ला 450 के करीब ही आ जाती है। पीएस के मामले में अच्छा खासा डिफरेंस आपको यहां पर देखने को मिल जाता है।
वहीं बात करें इनकी माइलेज की, तो कई लोगों के लिए एक मेन फैक्टर होता है बाइक खरीदने का। तो माइलेज की अगर हम बात करें, गोरिल्ला 450 की ऑफिशियल माइलेज अभी कंपनी ने रिवील नहीं करी है, लेकिन अंदाजा 30 के एमपीएल का मैक्स टू मैक्स यहाँ पर निकल कर आता है, जबकि HD440X की जो माइलेज है 35 के एमपीएल की यहाँ पर क्लेम करती है। अब यहाँ पर थोड़े से और स्पेसिफिकेशन और फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला है इनका ग्राउंड क्लियरेंस। ये दोनों बाइक रोडस्टर कैटेगरी के अंदर ऑलमोस्ट आ जाती हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पर मैटर करता है। गोरिल्ला 450 के अंदर आपको 169 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जबकि HD440X के अंदर आपको 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। तो मतलब एक mm का फर्क है, जो बिल्कुल नॉमिनल फर्क है, कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है। वहीं बात करते हैं सीट हाइट की, तो ये यहाँ पर ज्यादा मैटर करता है लोगों के लिए, क्योंकि शॉर्ट राइडर्स भी हैं और टॉल राइडर्स भी हैं। तो गोरिल्ला 450 की जो सीट हाइट है ये 780 mm है, तो शॉर्ट राइडर्स के लिए ये कंपेटेबल है। जबकि अगर HD440X की बात करें तो यहाँ पर आपको 805 mm की सीट हाइट देखने को मिलती है, जो शॉर्ट राइडर्स के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। अब यहाँ पर एक और मेजर फैक्टर आता है, वो है कर्व वेट का। दोनों बाइकों का वेट अगर मैं आपको बताऊं तो गोरिल्ला 450 का जो कर्व वेट है ये 185 केजी आपको देखने को मिलता है, जबकि HD440X का कर्व वेट आपको 190 केजी देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ये एक मेजर फैक्टर निकल कर आता है बाइक की परफॉर्मेंस में, माइलेज में। HD450 का इंजन कम है लेकिन इसका वेट भी ज्यादा है, तो पावर टू वेट रेशियो यहाँ पर HD450 की डाउन रहेगी गोरिल्ला 450 के मुकाबले, क्योंकि इसका वेट भी कम है, इंजन डिस्प्लेसमेंट भी ज्यादा है और पावर भी ये ज्यादा जनरेट करती है। अब जरा सस्पेंशन और ब्रेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो गोरिल्ला 450 के अंदर जो सस्पेंशन हमें देखने को मिलता है ये टेलीस्कोपिक है में और रियर मोनोशॉक देखने को मिलता है, gas charge multi step adjustable वाला। अगर HD450X की तो यहाँ पर आपको फ्रंट में यूएसडी 43 mm के यूएसडी अपसाइड डाउन फोक्स मिलते हैं और रियर के अंदर भी आपको डुअल सस्पेंशन मिलते हैं एडजस्टेबल वाले गैस चार्ज। सस्पेंशन आपको दोनों के अंदर बिल्कुल डिफरेंट मिल जाता है। और बात करें ब्रेकिंग की तो गोरिल्ला 450 के अंदर फ्रंट में आपको मिलती है 310 mm की डिस्क और रियर के अंदर आपको मिलती है 270 mm की डिस्क। बाइब्री के यहाँ पर आपको कैलिपर देखने को मिल जाते हैं। D450X की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फ्रंट में 320 mm की डिस्क मिलती है, जबकि रियर के अंदर आपको 240 mm की डिस्क मिल जाती है। अब यहाँ पर एक मेजर कैटेगरी या फिर मेजर फैक्टर आता है, वो है स्पेशल फीचर्स क्या मिल रहे हैं इन दोनों बाइक्स के अंदर। तो 450 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको जो कुछ स्पेशल कुछ यूनिक फीचर्स मिलते हैं उनमें सबसे पहला तो है कि आपको यहाँ पर ऑल एलईडी सेटअप मिलता है, राइडिंग मोड्स मिल जाएंगे, टोटल दो राइडिंग मोड मिलते हैं, परफॉर्मेंस और इको। और उसके बाद यहाँ पर एक चीज और अच्छी मिलती है कि यहाँ पर आपको ऐप सपोर्ट देखने को मिलता है, तो आप अपने ऐप से अपनी बाइक को कनेक्ट करके आप सारी इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हो। इसके साथ ही आप गूगल मैप को भी गोरिल्ला 450 के अंदर यूज कर सकते हो। अगर बात करें HD440X, यहाँ पर भी आपको ऑल एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। इसका जो डिजिटल, इसका जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ये सेमी डिजिटल क्लस्टर हम कह सकते हैं, बीच में डिस्प्ले है। इसके राउंड के अंदर सारे सिंबल आते हैं, चाहे वो एबीएस का हो, साइड स्टैंड हो, गियर का हो, सिंबल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको ई सिम का ऑप्शन मिल जाता है, वाईफाई ब्लूटूथ भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसके साथ आप यहाँ पर जियो फेंसिंग भी रख सकते हो, ऐप सपोर्टेड भी आपको देखने को मिल जाता है, टर्न बाय टर्न नेविगेशन भी आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो फीचर्स के मामले में HD440X के अंदर थोड़े से ज्यादा फीचर मिलते हैं, थोड़े से एडवांस फीचर हमें देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर ये सारा कुछ था इन दोनों के अंदर डिफरेंस।
अब यहाँ पर अगर हम ओवरऑल की बात करें कि मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन ओवरऑल क्या रहने वाला है आप सभी के लिए कि अगर आपको खरीदनी तो कौन सी खरीद सकते हो, मेरा जो रिकमेंडेशन है वो है गोरिल्ला 450। ये आपको कम प्राइस के अंदर सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी दे रही है, सबसे ज्यादा आपको मॉडिफिकेशन के ऑप्शन यहाँ पर मिलते हैं, ऑफिशियली ऑफिशियल एसेसरीज भी अवेलेबल है, कम प्राइसिंग के अंदर आपको कलर ऑप्शन भी मिल जाते हैं, फीचर्स भी आपको अच्छे खासे मिल रहे हैं और उसके साथ ही यहाँ पर आपको पावर और टॉर्क ज्यादा मिल जाता है HD440X से, जबकि प्राइसिंग में दोनों ऑलमोस्ट सेम आपको देखने को मिलती हैं। बाकी आपका क्या ओपिनियन है, अगर ऑप्शन हो तो आप दोनों में से कौन सी बाइक को खरीदना पसंद करेंगे, आप नीचे कमेंट करके मेरे को जरूर शेयर कर सकते हो। और इन दोनों बाइक से रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ भी डाउट है तो आप वो भी कमेंट कर सकते हो। इंस्टा पर फॉलो जरूर कर लेना, सारी अपडेट्स आती रहती हैं। और अगर आपने वीडियो यहां तक देख लिया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thanks for watching.